नमस्कार दोस्तो, स्वागत आपका फार्मिंग हेल्प चैनल पर जैसे कि आप सभी को पता है कि लोकडाउन चल रहा है जिसके चलते चैनल पर किसी प्रकार की मंडी की वीडियो नहीं आ रही है और अब हम आपको एक न्यू वीडियो दिखाने जा रहे हैं अभी हाल फिलाल में सोना लीका ने टाइगर सीरिज लौंच की है ये लगव बहुत सारे बाईयों को पता भी होगा जिसमें उन्होंने थाइस एस पी से लेकर सैट एस पी तक के ट्रेक्टर लौंच की हैं इसमें यदि आप कहेंगे तो हम एक एक करके सभी की स्पेसिफिकेशन के बारे में बताएंगे और आज हम आपको बताने जा रहे हैं डियाई पस्पन के बारे में टाइगर सीरिज का जो डियाई पस्पन ट्रेक्टर है ये ठावन एस पी का ट्रेक्टर है और इसमें च्यार स्लेंडर दिये गए है ये ट्रेक्टर यूरोप की टेकनोलोजिस डिजाइन किया गया है और इसमें ट्विन बैरल हेड लैंप दिये गए है इसकी जो इंजिन कपैस्टी है 4,087 cc है और 2,000 rpm में दिया गया है इसका जो एर कलिनर वो ड्राइ दिया गया है इसका जो गेर बॉक्स है वो कंस्टेंट मैस है और साइड शिप्ट में है कल्च टाइप जो वो ड्यूल भी है और डबल कल्च भी है इसके गीर जो बारा दिये गए है और PTO पावर इसकी 540 rpm और रिवर्स PTO भी दिये गई है इसके जो ब्रेक अवो मल्टी डिस्क हो आई भी दिये गए है और पावर स्टीरिंग में ये ट्रेक्टर दिया गया है इसकी जो लिफ्ट कपैस्टी है वो 2000 kg है इसके फ़रंट टायर साथ पचास सोडा और चैपचास बीस दिये गए है और इसके जो पीछले टायर है वो 16.23 के दिये गए है काफी आकर सकाइड लैंप दिये गए इस ट्रेक्टर में और इसका जो प्लैट फोर्मा वो भी काफी फ्लैट दिया गया है कार की तरज पर और इस ट्रेक्टर में 4D एर कूलिंग दिया गया है और इसकी जो स्पीड हो 49 km पर आवर की दी गई है और इसमें SkySmart के नाम से Live Tracking Technology दी गई है जिसमें कमपनी ने अपनी Official वेब साइट पर दरसाया है की तीन गंटे के अंदर अंदर आपको ट्रेक करके मकैनिक आपके पहुंच जाएगा और आपकी प्रोबलम को सोलो किया जाएगा और यदि ज्यादा बड़ी प्रोबलम है तो दो दिन के अंदर अंदर प्रोबलम को सोलो कर दिया जाएगा ये कमपनी ने अपनी Official वेब साइट पर दरसाया है और सोना लिगा कमपनी के अनुसार ये सभी प्रकार के अपलिकेशन में अच्छे से वरक करेगा और असली रिजल्ट का पता तो फिल्ड में आने के बाद ही लगेगा सभी बाई उसे अनुरोध है कि आप कमेंट में जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और आगे भी हम टाइगर सीरीज के दूसरे जो ट्रेक्टर है क्या उसके बारे में भी कोई वीडियो बनाए इसके लिए आप कमेंट जरूर करिए धन्यवाद